Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी मेटाथेरिया के बारे में, कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगी। ये टॉपिक आपके एग्जाम में हमेशा लॉन्ग में पूछा जाता है, कभी कभार ये शॉर्ट नोट में पूछा जाता है, वो भी सेवन मार्क्स में पूछा जाएगा। अगर इसमें शॉर्ट नोट अगर मतलब शॉर्ट नोट्स अगर दो मार्क्स में पूछा जाएगा तो इसका जो डेंटल फार्मूला जो होता है मेटाथेरिया का, वो आपका शॉर्ट नोट में पूछा जाता है दो मार्क्स में। बाकी ये ज़्यादातर सेवन मार्क्स नहीं तो फोर्टीन मार्क्स के क्वेश्चन में, ट्वेल्व मार्क्स के क्वेश्चन में ये पूछा जाता है। तो first introduction, Metatheria is a sub class of class Mammalia. Metatheria जो होता है क्लास मेमेलिया का सब क्लास होता है। मेमेल, क्लास मेमेलिया बहुत ही बड़ा है, इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए इसको सब क्लास में डिवाइड किया गया है। और इसको ये जो मेटाथेरिया है ये मेमेलिया का सब क्लास होता है। It includes pouched animal, pouched mammals. इसमें किसको रखा गया है तो पाउच्ड, पाउच्ड मैमल्स को रखा गया है। The female have a pouch called marsupium on the ventral side, hence the Metatheria are also called marsupials. ये इसमें जो फीमेल्स होती है ना, फीमेल्स के बॉडी में एक तरह का पाउच पाया जाता है जो क्या होता है वेंट्रल साइड में होता है, आगे की साइड में होता है, जिसको मार्सुपियल्स भी कहते हैं। The well known example of Metatheria is kangaroo. इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल मेटाथेरिया का Kangaroo होता है। Kangaroo का आप देखे होंगे आगे की तरफ कैसे पाउच जैसा होता है, एक होता है ना बच्चे उसमें उसके अंदर रहते हैं, वो एक इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल Kangaroo होता है। उसके बाद है डिस्ट्रीब्यूशन, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है। The Metatheria are interesting group of mammals from the point of their structure as well as their present on past distribution. Metatheria जो होता है बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग ग्रुप होता है क्योंकि सबसे अलग देखने को मिलता है ये मैमल्स में। Metatheria are almost entirely confined to Australia region with only expectation are opossum, rat, flying opossum etc. ये जो मेटाथेरिया है ये बेसिकली बस ये बस लगभग क्या बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया रीजन में ही पाया जाता है, ऐसा माना जाता है। General characters of Metatheria. Metatheria का जनरल कैरेक्टर क्या होता है? Body is covered with soft hair and fur. इसका जो बॉडी जो होता है वो सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम बाल और क्या बोलते हैं रुआ से ये ढका हुआ होता है, कवर्ड होता है। एक्सटर्नल ईयर और पीना इज वेल डेवलप्ड। इसका जो कान जो होता है Kangaroo का वो बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप होता है। देखे अगर आप फिगर में देखे होंगे या इमेज देखे होंगे तो उसका का-, कान जो होगा जिसको पीना बोला जाता है वो बहुत ही अच्छा से डेवलप्ड होते हैं, बहुत बड़े बड़े लंबे जैसे होते हैं। The mammals are with teats और निपल। ये जो मैमल्स होते हैं उनमें टीट्स होते हैं और निपल्स होते हैं, टीट्स को निपल भी बोल सकते हैं। टेल इज जनरली लॉन्ग और प्रीहेंसाइल। इसका जो टेल होगा वो बहुत ही लंबा होता है और प्रीहेंसाइल मतलब कोई भी चीज़ को पकड़ने में ये हेल्प करता है। टीथ आर मोनोफायोडेंट और हेट्रोफायोडेंट। इसके जो दांत हो गए या मोनोफायोडेंट एक ही सेट के भी हो सकते हैं या फिर हेट्रोफायोडेंट अलग अलग शेप में भी हो सकते हैं, जैसे इंसीजर, प्रीमोलर, मोलर, ये सब स्ट्रक्चर में भी पाए जाते हैं।
यॉक सेक प्लासेंटा, इसका जो प्लासेंटा होगा वो यॉक सेक होता है। Morphology, body is covered with soft hair and fur. इसका जो बॉडी होगा वो सॉफ्ट हेयर से या, या फिर क्या बोलते हैं फर से वो ढका हुआ होता है, कवर्ड होता है। Hind limb with syndactylous condition, इसका जो हाइंड लिम्ब होगा, हाइंड लिम्ब मतलब पिछले का पैर, जो Kangaroo होता है ना, जिस पैर से वो चलता है या फिर चलने वाला पैर को हम लोग हाइंड लिम्ब बोल सकते हैं, वो जो पैर होगा वो सिंडाक्टिलस होगा। सिंडाक्टिलस का मतलब होता है उसका पैर का जो उंगली होगा ना वो सटा हुआ होगा। जैसे हम लोग का उंगली होता है ना, गैप है, उंगली सटा हुआ नहीं, लेकिन ये लोग का उंगली जो होगा, फिंगर जो होगा, वो सब जॉइंट होता है, जुड़ा हुआ होता है एक दूसरे से। Fore limb are shorter than hind limb, इसका जो फोर लिम्ब होगा, जो हैंड जो होता है वो हाइंड लिम्ब से वो छोटा होता है। उसके बाद है इंडोस्केलेटन। इसका इंडोस्केलेटन कैसा होगा, तो सबसे फर्स्ट स्कल मतलब खोपड़ी, खोपड़ी sorry, cranium is small and top of the skull is flat. इसका जो क्रेनियम होगा, स्कल का जो क्रेनियम होगा वो छोटा होता है और इस स्कल का जो टॉप का भाग होता है, जो ऊपर का भाग होता है वो चपटा मतलब फ्लैट होता है, चपटा होता है। The sutures are prominent, इसका जो सूचर्स होगा वो प्रोमिनेंट होगा। उसके बाद है डेंटिशन। इसका दांत कैसा होता है, तो हेट्रोडोंट भी होता है, थेकोडोंट भी होता है और मोनोफायोडेंट भी होता है। हेट्रोडोंट मीन्स अलग अलग टीथ का शेप जो होगा वो अलग अलग भी हो सकता है, और मोनोफायोडेंट मतलब एक ही तरह का सेट हो, एक ही सेट होगा और एक ही तरह का टीथ हो सकता है। इसका dental formula incisor five by four होगा, scissor one by can sorry canine जो होगा वन बाई वन हो गया, pre molar three by three होगा और मोलर फोर बाई फोर होगा। ये डेंटल फार्मूला आपका एग्जाम में भी पूछा जाता है टू मार्क्स के क्वेश्चन में, तो अच्छा से कर लीजिएगा। The basic dental formula found in opossum, ये जो डेंटल फार्मूला है ये ओपोसम में पाया जाता है। वर्टिब्रल कॉलम, जो ये रीढ़ की जो हड्डी होती है ना वो कितने होती है। Number of cervical vertebrae is seven. First cervical vertebrae call atlas is incomplete. इसका जो सर्विकल वर्टिब्री मतलब इसका नेक रीजन का जो वर्टिब्री होता है ना वो सेवन होता है, और फर्स्ट का जो सर्विकल वर्टिब्री उसको एटलास कहा जाता है जो इनकम्प्लीट होता है। Thoracic vertebrae are thirteen with rib, इसका थोरेसिक मतलब पीठ के जो बैक का जो वर्टिब्री होता है वो थर्टीन मार्क्स थर्टीन नंबर पर का होता है और वो भी रिब्स होता है, उसमें मौजूद होता है। ल्यूमेरस आर सेवन विदाउट रिब्स, जो सॉरी ल्यूमेरस नहीं humerus, humerus are seven are without and without ribs. इसका जो ह्यूमरस मतलब इसके हैंड के वहाँ पे जो बोन्स होते हैं वो, वो क्या होता है, वो सेवन नंबर पे होते हैं और उसमें रिब्स उसमें जॉइंट नहीं होते हैं। उसके बाद है पेक्टोरल गिर्डल। पेक्टोरल गिर्डल क्या होता है? पेक्टोरल गिर्डल का मत, पेक्टोरल गिर्डल का मतलब होता है ना कि स्केलेटन का वो भाग जो फोर लिम्ब को फ्रेमवर्क देता है, या फिर बोल सकते हैं जो फोर लिम्ब को सहारा देता है, उसको मतलब वर्क करने में एक तरह का सही सपोर्ट देता है फोर लिम्ब को, मतलब आगे का हैंड को वो जो सपोर्ट करता है उसको पेक्टोरल गिर्डल वो स्केलेटन होता है। इसमें क्या होता है, इसमें बेसिकली दो, दो बोन आते हैं, एक होता है क्लेविकल्स और दूसरा होता है स्कापुला। इसमें coracoid is well develop in embryonic stage. इसके एम्ब्रायोनिक स्टेज में कोराकोइड जो होता है वो बहुत ही अच्छा से वेल डेवलप्ड होता है।
पेक्टोरल गिर्डल में बेसिकली दो बोन आते हैं, क्लेविकल्स और स्कापुला। इसमें क्लेविकल्स जो होगा, the clavicles are large and well developed, interclavicle is absent. इसमें क्लेविकल बड़ा होता है और बहुत ही अच्छे तरह से डेवलप्ड होता है, लेकिन इसमें इंटरक्लेविकल जो होता है वो एब्सेंट होता है। उसके बाद scapula is enlarged and provided with spine. इसका स्कापुला जो होगा वो बड़ा होगा और रीढ़ के साथ वो मिला हुआ होता है। उसके बाद है pelvic girdle. Pelvic girdle, this bone support the marsupium. ये पेल्विक गिर्डल जो होता है बेसिकली ये हैंड लिम्ब को सपोर्ट करता है और ये ज़्यादातर मार्स मतलब Kangaroo मार्सुपियम को ये सपोर्ट करता है। डाइजेस्टिव सिस्टम इसका कैसा होगा, the shape and size of stomach is variable. इसका शेप और साइज स्टमक का वो चेंज होते रहता है depending upon the feeding habit कि ये हार्बीवोरस है या कार्निवोरस है। अगर ये हार्बीवोरस होगा तो इसका स्टमक का साइज दूसरा होगा और ये कार्निवोरस होगा तो इसका स्टमक का साइज थोड़ा चेंज होगा, लेकिन होगा उसी तरह। A large opossum, a large caecum is present only in herbivorous form but absent in carnivorous. इसका जो कैकम जो होगा बस ये हार्बीवोरस में ही पाया जाएगा, कार्निवोरस में ये एब्सेंट होगा। Reproduction and development. The reproduction of marsupials of viviparity but not similar to placentals. इसका जो मार्सुपियल का जो रिप्रोडक्शन होगा वो विविपैरिटी होता है, मतलब ये यंग वंस को ये बर्थ करते हैं, प्लासेंटल से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। The egg are yolky covered with albumin. इसका जो एग जो होगा वो यॉक से कवर्ड होगा, उसमें साथ साथ उसमें एल्ब्यूमिन भी पाया जाता है। क्लीवेज इज मेरोब्लास्टिक। इसका क्लीवेज कैसा होगा तो मेरोब्लास्टिक होगा। उसके बाद आपको ये चार्ट ड्रॉ करना है कि किस पीरियड में क्या बोलते हैं मैमल्स को पाया गया था, मतलब मेटाथेरिया किस पीरियड में ये बेसिकली पाया गया था। ओरिजिन ऑफ मैमल्स, मैमल्स को दो ग्रुप में बांटा गया, एक प्रोथेरिया एक पैंथो पैंथोरियंस, जिसमें पैंथोरियंस में मेटाथेरिया और यूथेरिया आता है। उसके बाद एफिनिटीज विथ रेप्टाइल, एफिनिटीज मतलब होता है रेप्टाइल्स के साथ वो कितना कैरेक्टर उसका मिलता जुलता है। सिमिलरिटीज क्या होगा तो प्रेजेंस ऑफ एपीप्यूबिक, एपीप्यूबिक बोन क्या होगा, रेप्टाइल्स और मार्सुपियल्स में मेटाथेरिया में एपीप्यूबिक बोन जो होता है वो पाया जाता है। जैसे पेल्विक गिर्डल में जो पाया, एक तो एपीप्यूबिक, एपीप्यूबिक बोन जो होता है पेल्विक गिर्डल में पाया जाने वाला एक बोन होता है जो दोनों में पाया जाता है, एक रेप्टाइल्स में भी पाया जाता है और मेटाथेरिया में भी पाया जाता है। The cerebellar hemisphere is small in both cases but olfactory lobes are large. इसका दोनों का क्या होगा, सेरिबुलर हेमिस्फीयर जो होगा ब्रेन की जो वहाँ पे सेरिबुलर हेमिस्फीयर वो स्मॉल होता है दोनों केस में, और ऑल्फैक्टरी लोब जो होता है वो बड़ा होता है। रिमार्क क्या मिलेगा इसमें, तो there are so many dissimilarity between Metatheria and Reptilia, therefore this this superficial affinity is discarded. ये दोनों में क्या होता है, बहुत इसमें सिमिलरिटी तो मिलती है लेकिन डिसिमिलरिटी भी बहुत ज़्यादा मिलती है, इसीलिए इनको रेप्टिलिया से अलग रखा गया है। उसके बाद एफिनिटीज विथ प्रोटोथेरिया, प्रोटोथेरिया से क्या मिलता जुलता है इसका, तो similarity the marsupial pouch is also present in Echidna. जो प्रोथेरिया का जो एक स्पेसिस है इकिडेना, उसका मार्सुपियल पाउच जो होता है वो मिलता जुलता है।
इकिडिना में भी पाया जाता है। Brain is without corpus callosum. Brain क्या होगा तो बिना कॉर्पस कोलोसम के पाया जाता है दोनों में, प्रोटेथेरिया, प्रोथेरिया में भी और मेटाथेरिया में भी। और नो सर्विकल रिब्स, दोनों में सर्विकल रिब्स नहीं पाई जाती है। क्लीवेज इज मेरोब्लास्टिक, प्रोटोथेरिया में भी मेरोब्लास्टिक होती है और इतना कि मेटाथेरिया में भी मेरोब्लास्टिक होती है। उसके बाद डिसमिलरिटी क्या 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 नहीं मिलता है, तो absence of nipple in the mammary gland of Prototheria. Prototheria के मेमोरी ग्लैंड, प्रोटोथेरिया के जो एनिमल्स जो आते हैं ना उनके मेमोरी ग्लैंड में निपल्स नहीं पाई जाती है। Prototheria are oviparous whereas the Metatheria are viviparous. Prototheria egg ले करती है और मेटाथेरिया जो होता है वो डायरेक्ट यंग वंस को बर्थ करती है। Different view regarding systematic position of Metatheria. इसके सिस्टम मतलब मेटाथेरिया के सिस्टमेटिक पोजीशन के अनुसार कुछ तीन साइंटिफिक्स ने कुछ बताए थे इनके बारे में, वो भी आपको लिखना होगा। फर्स्ट हक्सले ने कहा था, तो हक्सले ने 1880 में कहा था, he divided class Mammalia in three group, Prototheria, Metatheria और Eutheria. He considered Metatheria as an intermediate group between Prototheria and Eutheria. ये जो हक्सले है 1880 में इन्होंने मेमेलिया को तीन ग्रुप में बांटा, प्रोटोथेरिया, मेटाथेरिया और यूथेरिया। इन्होंने कहा कि मेटाथेरिया जो होता है वो कनेक्टिव लिंक होता है प्रोटोथेरिया और यूथेरिया के बीच का। उसके बाद बेडर्ट 1909 में बताया था, he considered Marsupialia as an order under sub class Theria. इन्होंने बताया कि मार्सुपिलिया जो होता है order under sub class Theria के अंदर ये आता है। उसके बाद सिम्पसन ने बताया था, he includes Marsupialia as a infra class under sub class Theria. इन्होंने क्या किया तो मार्सुपिलिया को इंफ्रा क्लास में रखा, किसके, तो सब क्लास थेरिया के अंदर। इसका बहुत बड़ा बड़ा थ्योरी है, लेकिन उतना आपको लिखने की जरूरत नहीं है, बस आपको दो पॉइंट करके लिखने से वो मार्क्स मिल जाएगा।